हेलो स्टूडेंट, तो स्वागत है आपका struggle study academy में। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में दोस्तों अध्याय बारह हम लोग जानेंगे वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, और इसमें प्रश्नावली बारह दशमलव दो में प्रश्न संख्या आठ से स्टार्ट करेंगे और पूरा लास्ट तक एंड करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, बोल रहा है पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले एक वर्गाकार घास के मैदान यानी फील्ड है, ठीक है, घास का एक कोने पर लगे खूंटे से एक घोड़े को पाँच मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया गया है। मान लीजिए कि ये दोस्तों आपका एक वर्गाकार हमारा घास का मैदान है, या हम लोग फील्ड कर लें, जिसकी भुजा कितना दिया हुआ है, पंद्रह सेंटीमीटर है ना। वर्ग किसे कहते हैं, जिसकी चारों भुजाएं आपस में बराबर हो तथा प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री हो, राइट, यानी कोण कितना बना है, नब्बे डिग्री है ना। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि इसकी जो भुजा है ये कितना दे चुका है, लंबा है पंद्रह सेंटीमीटर है, राइट। तो वर्ग का प्रत्येक भुजा बराबर होता है, यानी ये भी पंद्रह, ये भी पंद्रह, ये भी पंद्रह है ना। खैर इससे ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं है हमें, बस मैं आपको एक समझाने का कोशिश किया है ना। वर्ग का प्रत्येक भुजा आपस में बराबर होता है, इसका प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री होता है, इतना दिमाग में आपको रखना है। बोल रहा है आपसे यहाँ पर कि कोने पर लगे खूंटे से एक घोड़े को पाँच मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया गया है। ये मान लीजिए कि ये हमारा वर्गाकार फील्ड है और इसका कोना ये है, ये है, ये है, ये है, कहीं भी मान लीजिए कि इस कोने पे ही बांधा गया है घोड़े को, और इसका जो रस्सी का लंबाई है ना वो कितना है, पाँच मीटर है। मैंने बोला कि मान लेता हूँ रस्सी का लंबाई यहाँ से यहाँ तक होगा, तो ये वाला कितना हो जाएगा दोस्तों, पाँच मीटर है ना। अब घोड़ा को यहाँ पे बांधा जाएगा तो घोड़ा तो अब घूम घूम के चरेगा ना, लेकिन कितना घूमेगा, जितना रस्सी होगा, है ना। मान लीजिए कि घोड़ा यहाँ पे आ गया, फिर घोड़ा यहाँ पे आ जाएगा, फिर घोड़ा इस तरह आ जाएगा, तो देखा जाए तो ये एक त्रिज्याखंड बना रहा है हमारा। क्या बना रहा है हमारा, त्रिज्याखंड बना रहा है, है ना। तो अगर इस तरह भी अगर हम लोग पीछे इस तरह डॉटेड अगर खींच लें इस तरह, तो ये आप अगर देखें तो ये एक वृत्त का ही भाग है त्रिज्याखंड, है ना। तो क्या बोल रहा है यहाँ पर, ज्ञात कीजिए। पहला नंबर, मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल जहाँ घोड़ा घास चर सकता है। यहाँ पे कितना दूर में घोड़ा घास चरेगा, इतना ही दूर में, क्योंकि मैदान तो बस इतना ही है ना, और यहाँ पे बांधा गया है तो घास इसी में है, तो ये इतना ही घूम सकता है, तो इतना ही क्षेत्रफल का खा सकता है, तो इसी भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। आइए लिखना स्टार्ट करते हैं हम लोग। यहाँ पे लिखेंगे कि चूँकि दिया हुआ है, इसमें दो क्वेश्चन है दोस्तों, पहला नंबर पहले करते हैं, राइट। और इसमें पाई का जो मान है तीन दशमलव एक चार यूज करना है। तो यहाँ पे लिखना स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर आठ में कि चूँकि दिया है क्या दे दिया है दोस्तों, यहाँ पे दिया है वर्गाकार घास के मैदान, है ना। यहाँ पे लिख सकते हैं घास का मैदान, घास का मैदान जो कैसा है, वर्ग के आकार का है, है ना। घास का मैदान का मैदान की भुजा, भुजा बराबर कितना है, पंद्रह सेंटीमीटर, राइट। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर रस्सी की जो लंबाई है वो कितना दे चुका है, पाँच मीटर दिया हुआ है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे रस्सी की लंबाई, रस्सी की लंबाई बराबर लंबाई जिसे हम लोग आर से डिनोट कर देते हैं, ये चूँकि हमारा रस्सी जो है एक त्रिज्या का काम कर रहा है ना दोस्तों, ये पाँच मीटर है तो ये भी कितना होगा, पाँच मीटर होगा, राइट। रस्सी की लंबाई बराबर लंबाई आर बराबर पाँच मीटर, राइट। तथा थीटा बराबर क्या हो जाएगा, तथा कोण बराबर कोण थीटा बराबर। अब यहाँ पे देख लिया जाए ना दोस्तों तो ये हमारा एक वृत्त का चतुर्थ भाग है, है ना, चतुर्थांश भी बन रहा है, तो आप चतुर्थांश का भी क्षेत्रफल ज्ञात कर दीजिएगा फिर भी हो जाएगा, राइट। तो देखिएगा कैसे हो जाता है, या आप ये समझ लीजिए कि वर्ग है तो इसका प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री होता है, तो तथा थीटा बराबर कितना हो जाएगा, कोण बराबर नब्बे डिग्री। तो यहाँ पे पहला नंबर में हम लोग ज्ञात करते हैं, राइट। पहला नंबर में क्या बोला है, मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल जहाँ घोड़ा घास चर सकता है ना। यहाँ पे लिखेंगे घास चर जा चरे जा सकने वाले क्षेत्र का क्षेत्रफल, है ना, घास चरे जा सकने वाले सकने वाले भाग का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल यानी थीटा बटा में तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर. या आप यहाँ पे चतुर्थांश का भी लगा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब आप यहाँ पे रख लीजिए मान, है ना, थीटा का मान नब्बे, ये आप देख रहे हैं थीटा का मान कितना है, नब्बे है, बटा में तीन सौ साठ इंटू पाई का मान तीन दशमलव एक चार रखना है, आर स्क्वायर, आर का मान क्या है दोस्तों, पाँच है। अब यहाँ पे पाँच का स्क्वायर करूँगा तो पाँच गुणे पाँच लिखना पड़ेगा आपको, है ना। ये देखिए नौ चौके छत्तीस, देखिए एक बटा चार आ गया ना, तो चतुर्थांश का भी क्षेत्रफल लिख देते तो कोई दिक्कत नहीं होता, राइट।
अब देखिए ये दो से कटते काटते हैं हम लोग, दो दूना चार, और इससे सिंप्लीफाई करेंगे तो वन पॉइंट फाइव सेवन बार में चला जाएगा, है ना। फिर दो से अगर हम लोग कट करें इसको तो ये कितने बार में जाएगा दोस्तों, दो सते चौदह, और फिर एक और सात बचेगा, दो आठे सोलह और दो पचे दस, राइट। अब क्या बच गया अब हमारा, तो जीरो दशमलव सात आठ पाँच मल्टीप्लाई ये पाँच गुणे पाँच है, है ना। सबका गुणा कर देते हैं हम लोग। तो गुणा करने के लिए हम आपको दिखा दें, यहाँ पे गुणा करके मैं आपको दिखाता हूँ। जीरो पॉइंट सात आठ पाँच में गुणा करना है हमें पच्चीस का, है ना। पाँच पच्चे पच्चीस होता है दोस्तों, तो पच्चीस का गुणा करें तो ये देखिए अब आप पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस के पाँच हाथ में बारह, पच्चीस आठे दो सौ और पच्चीस दो सौ में बारह जोड़ेंगे तो दो सौ बारह, तो ये दो लिख दिया हमने, और दो सौ बारह है तो इक्कीस हाथ में हो जाएगा। पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर होता है और एक छिहत्तर, दस छियासी, दस छियानवे, है ना, यानी एक सौ छियानवे। पॉइंट लगा देंगे तीन अंक पर, यानी उन्नीस दशमलव छः दो पाँच आ जाएगा, राइट, उन्नीस दशमलव छः दो पाँच। और ये मीटर स्क्वायर में था दोस्तों, है ना, ये मीटर स्क्वायर में है। ये मैदान की भुजा गलत दिया हुआ है, ये भी मीटर में ही देना चाहिए, है ना। जब रस्सी पाँच मीटर का है तो भुजा कैसे, मैदान का भुजा कैसे सेंटीमीटर में रहेगा, ये तो गलत दिया हुआ है ना। चलिए, तो ये मीटर स्क्वायर में आ गया आंसर पहले का, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दूसरे वाला क्वेश्चन जो है ये क्या कह रहा है, यहाँ पे दूसरा कह रहा है दोस्तों, चरे जा सकने वाले क्षेत्रफल में वृद्धि, यानी कि वृद्धि आपको ज्ञात करना आपकी बार, है ना। यदि घोड़े को पाँच मीटर लंबी रस्सी के स्थान पर दस मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया जाए। अब बोल रहा है ना कि अगर घोड़े को ये पाँच मीटर जो लंबी रस्सी था, अब इसके जगह पे दस मीटर लंबी रस्सी कर दिया जाए तो कितना क्षेत्रफल में वृद्धि हो जाएगा, है ना। तो ये वृद्धि मान लिया कि ये जो रस्सी है आपकी बार दस मीटर यहाँ तक जाएगा, राइट। तो ये आपका क्षेत्रफल जो होगा ये वाला इस तरह आ जाएगा, है ना। तो यही वाला वृद्धि वाला भाग है ना। तो क्या करेंगे अब हम लोग, अब यहाँ से लगाकर ये पूरा का पूरा क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, उसके बाद इस वाले क्षेत्रफल को घटा देंगे, है ना। जितना इतना क्षेत्रफल में से अगर ये वाला घटा देंगे तो जितना वृद्धि हुआ है उतना निकल आएगा कि अब कितने में चढ़ जा सका, चढ़, चढ़ जा सकता है, है ना। तो आइए अब लिखते हैं हम लोग, पॉइंट नंबर दूसरे में लिखते हैं। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, रस्सी का लंबाई अब क्या लेना है, अब यहाँ पे रस्सी का लंबाई आपको पाँच मीटर के स्थान पर क्या लेना है, दस मीटर, है ना, लंबा। तो चूँकि चूँकि अब रस्सी की लंबाई, रस्सी की लंबाई अर्थात आर बराबर कितना लेना है दोस्तों, दस मीटर, है ना। तो और कुछ इसमें, और थीटा तो नब्बे डिग्री ही बनेगा, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे इसलिए चरे जा सकने वाले भाग का क्षेत्रफल, चरे जा सकने वाले वाले भाग का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा दोस्तों, वही थीटा बटा में तीन सौ साठ यानी नब्बे बटा में तीन सौ साठ और into pi r square, pi r square. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, नब्बे इसे कट करेंगे तो नब्बे एकम नब्बे आए, नब्बे चौके तीन सौ साठ हो जाएगा, तो ये वन अपॉन फोर हो जाएगा, राइट। पाई का मान तीन दशमलव एक चार और गुणे आर स्क्वायर यानी आर का मान कितना है, दस है, तो दो बार गुणा कर दीजिए, दस गुणे दस तो सौ हो जाएगा ना। अब आइए इसे डिवाइड करते हैं, ये चार से इसको डिवाइड कर देंगे, कितने बार में जाएगा, पच्चीस टाइम्स, है ना। पच्चीस में तीन सौ चौदह का गुणा कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, पच्चीस चौके सौ के जीरो हाथ में दस हो जाएगा, पच्चीस एकम पच्चीस, दस पैंतीस के पाँच हाथ में तीन हो जाएगा, पच्चीस या पचहत्तर और तीन अठहत्तर, यानी अठहत्तर पॉइंट पाँच जीरो मीटर स्क्वायर। अब देखिए पहले जो आया था ना हमारा, जब पाँच मीटर लंबा रस्सी था तो वो उन्नीस पॉइंट छः दो पाँच मीटर स्क्वायर आया था, और जब दस मीटर हमने रस्सी की लंबाई कर दिया तो ये कितना आया दोस्तों, अठहत्तर पॉइंट पाँच जीरो मीटर स्क्वायर। अब वृद्धि, वृद्धि वाला वृद्धि क्षेत्रफल कितना है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं आप क्षेत्रफल में वृद्धि, इसलिए क्षेत्रफल में वृद्धि बराबर कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे अठहत्तर पॉइंट पाँच जीरो आया है और इसमें से माइनस करना है कितना दोस्तों, उन्नीस दशमलव छः दो पाँच, उन्नीस दशमलव छः दो पाँच। अगर इस दोनों को घटा लिया जाए तो कितना बचेगा, यहाँ पर घटा के मैं आपको दिखा देता हूँ, अठहत्तर दशमलव पाँच जीरो जीरो आगे बढ़ा दीजिए, है ना, इसमें से घटाना उन्नीस दशमलव छः दो पाँच, दस में से पाँच घटेगा तो पाँच, नौ में से दो घटेगा तो सात, चौदह में से छः घटेगा तो आठ, है ना, पॉइंट फिर आपका ये बच रहा है आपका सात, सात बच रहा है ना, हाँ सत्रह में से नौ घटेगा तो आठ बच जाएगा, और ये छः, छः में से घटेगा तो पाँच, यानी अंठावन दशमलव आठ सात पाँच, अंठावन दशमलव आठ सात पाँच मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल में वृद्धि हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है ये समझ में आया होगा। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर नाइन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन दिया हुआ है दोस्तों, एक वृत्ताकार ब्रूच को चांदी के तार से बनाया जाना है जिसका व्यास पैंतीस एम एम है। यह हमारा वृत्ताकार ब्रूच है दोस्तों, ठीक है। ये वाला थोड़ा सा थ्री डी दिखाने के कारण ये थोड़ा सा दो गो कर दिया गया है, है ना, टाइपिंग में, लेकिन ये केवल खाली एक रहेगा, राइट, या इसको रंग दिया जाएगा, ठीक है। और इसका जो व्यास है दोस्तों ये कितना दे चुका है, पैंतीस एम एम दे चुका है। तार को वृत्त के पांच व्यासों को बनाने में भी प्रयुक्त किया गया है। अब ध्यान दीजिएगा, इस ब्रूच वृत्ताकार जो चांदी का ब्रूच है ये, इसको हम बोलते हैं कि पाँच, इसको बनाने में पांच व्यासों का, यानी ये एक व्यास हो गया, दो, ठीक, ये तीन, चार, इसी प्रकार एक पाँच, यानी फिर से अगर गिन लें हम लोग एक दो तीन चार और ये पाँच, यानी ये पूरा का पूरा पांच व्यासों से बनाया गया है, ठीक है ना। मतलब वृत्ताकार ब्रूच बनाने के लिए ये हम बोलते हैं कि एक गोल तो आपको ज़रूरी पड़ा ही, उसके साथ साथ ये पांच गो व्यास का भी ज़रूरत पड़ा है। आगे बोल रहा है दोस्तों, जो उसे दस बराबर त्रिज्या खंडों में विभाजित करता है, ठीक है। ये जो पांच व्यास है ये कितने त्रिज्या खंड में, एक दो तीन, इसी तरह कुल मिला के दस त्रिज्या खंड में बराबर त्रिज्या खंडों में विभाजित करता है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। तो बोल रहा है तो ज्ञात कीजिए, है ना। पहला नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पर बोल रहा है कि कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई ज्ञात करना है, है ना, इसमें तार कितना लगा हुआ है वृत्ताकार ब्रूच में। और दूसरा नंबर आपसे पूछा गया है ब्रूच के प्रत्येक त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल भी ज्ञात कीजिए, है ना। यानी ये जो त्रिज्या खंड है ना, इसमें से किसी एक का क्षेत्रफल बताना है, राइट। तो अब आ जाइए यहाँ पर, यहाँ पर अब स्टार्ट करते हैं हम लोग करना, राइट। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, एक वृत्ताकार ब्रूच को चांदी के तार से बनाया जाना है जिसका व्यास कितना दे दिया है, पैंतीस एम एम, ठीक। तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि क्वेश्चन नंबर नाइन में चूंकि दिया है, वृत्ताकार ब्रुच का व्यास कितना दे दिया है दोस्तों, व्यास डी से रिप्रेजेंट करेंगे और डी बराबर दे दिया है पैंतीस एम एम, राइट। तो इसलिए त्रिज्या, इसलिए त्रिज्या आर बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, डी बटा दो। डी कितना है तो पैंतीस बटा पैंतीस है ना, और ये बटा में दो एम एम, राइट। आगे देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पे बोल रहा है कि यहाँ पे पहला नंबर पूछ रहा है कि कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई आपको बताना है पहले नंबर में, है ना। ये आप देख रहे हैं ना दोस्तों, क्या निकालना है, कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई। अब ध्यान से देखिएगा दोस्तों थोड़ा सा, चांदी का तार कहाँ लगा है, तो इसको इस चांदी के तार को गोलाकार इस तरह बनाने में, तो ये क्या है, वृत्त का परिधि होता है ना। और दूसरा नंबर, ये पांच व्यास को भी तो यूज किया गया है चांदी के तार से, है ना। तार यहाँ पे भी लगा है, एक व्यास, ये दो व्यास, ये तीन व्यास, है ना। तो देखा जाए तो कुल मिलाकर पाँच गो व्यास है। और ये वृत्ताकार परिधि का भी क्षेत्रफल, और सॉरी परिधि है ना, क्षेत्रफल नहीं परिधि। अब बात कर लिया जाए तो चांदी का तार कहाँ कहाँ लगा, फिर से मैं एक बार और बता दूँ आपको, यहाँ पे थोड़ा सा छोटा सा, तो ये हमारा वृत्त का परिधि कहलाता है। तो चांदी का तार इसमें भी लगा है, ठीक है, और पाँच गो व्यास में भी लगा है। तो ये वाला परिधि जो होता है वृत्त का, ये क्या कहलाता है, अगर इसका लंबाई निकालना हो तो, तो इसका लंबाई होता है टू पाई आर, और फिर प्लस पाँच गो व्यास भी लगा हुआ है ना चांदी का तार का, तो पाँच व्यास यहाँ पे लिख देंगे। व्यास क्या होता है, डी, है ना। तो बस यही तो हमारे को निकालना है यहाँ पर। तो यहाँ पे लिखेंगे इसलिए कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई पहला नंबर में, इसलिए कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई, तार की लंबाई बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो ब्रूच का परिमाप, ब्रूच का परिमाप और प्लस परिमाप या परिधि प्लस पाँच गुणे व्यास, यानी पाँच गो व्यास, है ना। यहाँ पे देख लिया जाए तो परिमाप क्या होगा, टू पाई आर, और प्लस पाँच गुणे व्यास क्या है दोस्तों, तो डी है ना। यहाँ पे रख लीजिए मान दो और पाई का मान बाईस बटा सात गुणे आर का मान कितना है, तो आर का मान हमने निकाला है ना, कितना है दोस्तों, पैंतीस बटा दो, पैंतीस बटा दो प्लस पाँच गुणे डी का मान कितना है, पैंतीस दिया हुआ है एम एम में, ये देखिए आप पैंतीस एम एम दिया हुआ है ना व्यास का मान। चलिए दो से ये वाला दो कट गया दोस्तों, पाँच साते सात पचे पैंतीस, पाँच बार में बाईस में पाँच का गुणा कर देंगे तो बाईस पचे एक सौ दस प्लस पैंतीस में पाँच का गुणा करेंगे तो पाँच पचे पच्चीस और पाँच या पंद्रह और दो सत्रह। अब ये देख लिया जाए तो दो सौ पचासी और ये एम एम आ जाएगा, है ना। एम एम स्क्वायर नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि ये लंबाई है आपका, यानी कि चांदी के तार की कुल लंबाई आपको बताना था, तो ये एम एम में ही आएगा, न कि एम एम स्क्वायर में। चलिए ये तो हुआ पहला वाले का आंसर, राइट। अब दूसरे वाले का आंसर देखते हैं दोस्तों, क्या पूछ रहा है दूसरे वाले में। ये देखिए आप, बोल रहा है कि ब्रूच के प्रत्येक त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, यानी कि ये आप देख रहे हैं ना, ये वाला भाग, इसका हमको क्षेत्रफल बताना है प्रत्येक का। तो इसमें कुल त्रिज्या खंड कितना है, तो ये क्वेश्चन में ये दे दिया दोस्तों, दस त्रिज्या खंड है, दस बराबर त्रिज्या खंडों में विभाजित करता है कौन, ये पांचों व्यास है ना। तो मैं पूछूँ आपसे, तो प्रत्येक त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, इसलिए प्रत्येक त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो देखा जाए तो दस, ये पूरा का पूरा जो भाग है हमारा, ये कितना है कुल दस, और उसमें से कितने भाग का निकालना है, प्रत्येक भाग, यानी हर एक भाग का, यानी एक भाग का। और किसमें का ये भाग है, तो ये वृत्त है ना, ये वृत्त है हमारा ब्रुच, तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. अगर इतना समझ में आ गया ना दोस्तों, तो थीटा का मान नहीं निकालना पड़ेगा, समझ में आ रहा है। आप वही विधि से कीजिए जो विधि से आपको आसान पड़ जाए, राइट। अब आइए यहाँ पर एक बटा दस हमने लिख लिया, पाई का मान बाईस बटा सात, और यहाँ पे आर स्क्वायर है, आर का मान कितना है, देखिए यहाँ पर आर का मान कितना निकाला हमने, पैंतीस बटा दो। इसको दो बार फैला दीजिए, पैंतीस बटा दो मल्टीप्लाई पैंतीस बटा दो, है ना। ये सात पचे पैंतीस और ये पाँच दूना दस, और दो से इसको कट कर दीजिए, ग्यारह बार में चला जाएगा, है ना। तो अब देखा जाए यहाँ पर तो ग्यारह और गुणे पैंतीस बच चुका है।
ग्यारह गुणे पैंतीस और बटा में क्या है, दो दूना चार। अब ग्यारह में अगर गुणा कर ले तो ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह तिया तैंतीस और पाँच अड़तीस, तीन सौ पचासी बटा में चार। अब इसे देख लिया जाए कि डिवाइड किया गया है कि नहीं, इसके आंसर में आप इतना भी लिख सकते हैं या हाँ ये भी ठीक है दोस्तों, इतना ही बुक्स में दिया हुआ आंसर एम एम स्क्वायर। आपका मर्जी करेगा तो चार से इसे डिवाइड भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर आपका नाइन भी कंप्लीट हुआ। आइए टेन पे देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है क्या दोस्तों, एक छतरी में आठ ताने हैं, है ना, जो बराबर दूरी पर लगे हुए हैं। देखिए आकृति बारह पॉइंट एक तीन में आप ऐसे भी एज्यूम कर सकते हैं कि छतरी किस तरह होता है दोस्तों, ठीक है। छतरी को 45 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक सपाट वृत्त मानते हुए इसकी दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब ध्यान दीजिएगा, अगर छतरी को हम लोग फैला दें दोस्तों तो ये हमारा कुछ इस प्रकार दिखाई देगा, है ना, आप किताब में भी देख सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने छतरी नहीं बनाया है, ठीक है। छतरी को अगर फैलाएंगे तो आप इस तरह, और यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पर एक छतरी में आठ ताने हैं। ताने मतलब ये वाला देख रहे हैं ना आप, ये कुल मिलाकर कितने ताने हैं, आठ ताने हैं जो बराबर दूरी पर लगे हुए हैं। देख रहे हैं आप, ये एक दूसरे से कितने दूरी पे है, बराबर दूरी पर। और बोल रहा है कि छतरी को 45 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त मानते हुए, है ना, सपाट वृत्त मानना है आपको। इसका जो त्रिज्या है वो कितना दे चुका है दोस्तों, 45 सेंटीमीटर, है ना। 45 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक सपाट वृत्त मानते हुए बोल रहा है दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। दो क्रमागत यानी ये वाला और ये वाला, है ना। तो अब फिर वही वाला बात, बात आ गया दोस्तों। अगर मैं प्रत्येक दो तानों का अगर क्षेत्रफल, दो तानों के बीच का क्षेत्रफल अगर ज्ञात करना चाहूँ तो ये क्षेत्रफल एक त्रिज्याखंड है, है ना, और ये वृत्त का कौन सा भाग है, तो ये एकवा भाग है। कितने भाग में से, आठ भागों में से। अगर देखा जाए तो ये सब बराबर आठ त्रिज्या खंडों में बटे हुए हैं, है ना। अगर मेरे को एक त्रिज्या खंड का निकालना है तो हम क्या करेंगे, एक बटा में आठ, है ना, आठ में से एकवा हिस्सा का हम लोग क्षेत्रफल निकालेंगे। तो आइए लिखते हैं हम लोग, चूँकि दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर दस, है ना, क्या दिया हुआ है दोस्तों, तो वृत्ताकार छतरी, छतरी ही लिख लेते हैं हम लोग, है ना। छतरी की त्रिज्या कितना दे चुका है आपको, त्रिज्या पैंतालीस सेंटीमीटर है ना, कि त्रिज्या आर बराबर दे चुका है 45 सेंटीमीटर, राइट। तो निकाल लेते हैं पहला वाले का, बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों। तो निकालते हैं दो, यहाँ पे बोला है ना दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल, इसलिए दो क्रमागत तानों के बीच का बीच का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा दोस्तों। कुल मिला के आठ भाग है, उसमें से एक भाग का निकालना है और ये पूरा भाग जो है, ये पूरा ये वाला भाग किसका है, तो ये एक वृत्त के क्षेत्रफल का है, है ना। तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर. अब आज ये यहाँ पे रख लेते हैं हम लोग मान एक बटा आठ, पाई का मान कुछ भी नहीं दिया है तो बाईस बटा सात रखेंगे अपने से, है ना। आर स्क्वायर आर का मान कितना है पैंतालीस, तो यहाँ पर रखेंगे पैंतालीस मल्टीप्लाई बाई पैंतालीस, दो बार फैला देंगे हम लोग, है ना। चलिए उसके बाद अगर देख लिया जाए तो किसी से कटने वाला है तो नहीं कटने वाला है, आठ सत्ते छप्पन हो जाएगा बटा में, कट भी सकता है दोस्तों, ये दो बार में कटेगा, दो चौके आठ और ये ग्यारह टाइम्स चला जाएगा, है ना। तो कितना बचा, सत चौके अट्ठाईस हो गया नीचे। अब ग्यारह का पैंतालीस फिर पैंतालीस में, तो पैंतालीस का पैंतालीस में गुणा करेंगे तो पैंतालीस का स्क्वायर कैसे करते हैं, तो पाँच का स्क्वायर, या हम लोग इस तरह भी कर सकते हैं, पैंतालीस में पाँच पच्चे पच्चीस और चार में एक और बढ़ा के कीजिए, चार पच्चे बीस, है ना। तो बीस पच्चीस आ गया, फिर इसमें ग्यारह का गुणा कर देते हैं, ग्यारह पच्चे पचपन के पाँच हाथ में पाँच, ग्यारह दूना बाईस और पाँच सत्ताईस, हाथ में दो, और फिर जीरो कर देंगे तो जीरो, ये दो जोड़ देंगे हम लोग, ग्यारह दूना बाईस, यानी बाईस दो सौ पचहत्तर आ गया, बाईस दो सौ पचहत्तर और बटा में अट्ठाईस, और ये दिया हुआ है सेंटीमीटर में, तो क्या हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। बहुत ही आसान क्वेश्चन था दोस्तों, ठीक है, दसवा। तो उम्मीद है ये समझ में आ गया होगा आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या दिया हुआ है दोस्तों, किसी कार के दो वाइपर हैं। आप कार में देखे होंगे शीशा साफ करने के लिए लगा होता है वाइपर, है ना, दो को, जो कि इस तरह घूम घूम के करता है साफ इस तरह, ठीक है दोस्तों। तो एक वाइपर यहाँ पे लगा रहता है और एक वाइपर यहाँ पे लगा रहता है। अब ध्यान दीजिएगा, ये अगर इधर घूमता है ना तो ये वाला भी इधर जो लगा होता है वाइपर वो भी इधर ही घूमेगा। अगर ये वाला वाइपर अगर इधर घूमेगा तो इधर वाला जो लगा हुआ वाइपर है ना वो भी इधर ही घूमता है, है ना। अगर दोनों, अगर एक ये मान लीजिए कि इधर वाला वाइपर इधर घूमता और इधर वाला वाइपर उसी समय इधर घूमता, तो ये दोनों एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर देते, है ना, लड़ जाते, तो साफ कैसे होता। तो ये इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है कि परस्पर कभी आच्छादित नहीं होते, यानी कि एक दूसरे को काटते नहीं हैं, प्रतिच्छेद नहीं करते, बल्कि समांतर होते हैं, राइट। बोल रहा है कि प्रत्येक वाइपर की पत्ती की लंबाई 25 सेंटीमीटर है। मान लीजिए कि ये आपका वाइपर है, एक वाइपर ये यहाँ पर लगा हुआ है जो कि इस तरह घूम के साफ कर रहा है, है ना, और ये दूसरा वाइपर है जो कि ये इतना घूम के कर रहा है साफ। ठीक, ये देखा जाए तो दोनों जब घूमेगा, यहाँ से वाइपर यहाँ तक घूम कर आएगा, तो आप देख रहे हैं कि ये जो क्षेत्रफल साफ कर रहा है ये एक त्रिज्याखंड बन रहा है, यहाँ पर भी त्रिज्याखंड बन रहा है, है ना। तो क्या बोल रहा है यहाँ पर कि प्रत्येक वाइपर की पत्ती की लंबाई 25 सेंटीमीटर है, यानी ये वाला जो लंबाई है ना वाइपर के पत्ती का, ये कितना है तो 25 सेंटीमीटर है दोस्तों। तो ये भी 25 सेंटीमीटर होगा, है ना, प्रत्येक पत्ती का मतलब दोनों का। आगे बोल रहा है कि और 115 डिग्री के कोण तक घूमकर सफाई कर सकते हैं। ये जो है ये 115 डिग्री के कोण तक इस तरह घूमकर साफ कर सकते हैं, यानी कोण कितना दे दिया है तो 115 डिग्री। ठीक है, आगे बोल रहा है तो पत्तियों की प्रत्येक बुहार के साथ जितना क्षेत्रफल साफ हो जा हो जाता है वह ज्ञात कीजिए। तो अब देख लिया जाए दोस्तों, तो एक तो साफ हो जा रहा है इधर का क्षेत्रफल ये वाला, है ना, और दूसरा इधर वाला भी हो जा रहा है। तो यानी कि देखा जाए तो ये हमारा त्रिज्याखंड है, है ना। तो अगर मैं जितना क्षेत्रफल ये साफ करेगा उतना ही यहाँ पे भी साफ होगा, तो यानी कि इतना ही क्षेत्रफल ये भी है। अगर मैं एक का क्षेत्रफल निकाल दूँ त्रिज्याखंड का और दो का गुणा कर दूँ तो दोनों वाइपर पत्तियों के द्वारा जितना साफ हो रहा है उतना क्षेत्रफल निकल जाएगा, है ना। तो आइए सबसे पहले लिखते हैं हम लोग, यहाँ पे लिखेंगे, चूँकि दिया है वाइपर की पत्ती की लंबाई, वाइपर की पत्ती की लंबाई लंबाई, इस लंबाई को वाइपर का पत्ती जो है ये वृत्त का त्रिज्या के मतलब त्रिज्या का हमारा काम कर रहा है, है ना, त्रिज्या का काम कर रहा है। तो हम इसको आर से भी डिनोट कर सकते हैं इसके लंबाई को, यानी आर बराबर कितना दे चुका है दोस्तों, तो 25 सेंटीमीटर, है ना, 25 सेंटीमीटर ही दिया हुआ है दोस्तों। ठीक है, मैं सोचा थोड़ा सा बुक्स से भी मिला लिया जाए, इसलिए थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया मैं बोलने में। उसके बाद तथा कोण कितना, कितने कोण तक घूम जाता है, 115 डिग्री, यानी कि तथा कोण बराबर क्या दे चुका है, कोण को हम लोग थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं और थीटा बराबर 115 डिग्री दे चुका है, राइट। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं क्या, यहाँ पे लिखा है कि प्रत्येक बुहार के साथ जितना क्षेत्रफल साफ हो जाता है वह ज्ञात कीजिए, है ना। तो एक तो ये क्षेत्रफल हो गया और इतना ही ये भी हो गया, है ना। तो जितना इस पत्ती का लंबाई है उतना इसका भी, जितना ये कोण पे घूमता है उतना ये भी कोण पे घूमता है। तो यानी कि एक त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल जितना होगा उतना इसका भी होगा, यानी कि इसका निकाल के दो का गुणा खाली कर देंगे तो हमारा दोनों का आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे, इसलिए प्रत्येक बुहार के साथ, इसलिए प्रत्येक बुहार द्वारा, प्रत्येक बुहार द्वारा साफ किया गया क्षेत्र, है ना, साफ किया गया किया गया क्षेत्र का क्षेत्रफल, क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा दोस्तों, तो दो, है ना, दो गुणे थीटा बटा में तीन सौ साठ और into pi r square, right. अब यहाँ पे थीटा पाई का जो मान है दोस्तों बाईस बटा सात रखना है, है ना। क्वेश्चन में ऐसा नहीं कुछ कहा है कि पाई का मान आप तीन दशमलव एक चार रखें, राइट। चलिए रखते हैं। तो फिर दो गुणे थीटा का मान क्या रखेंगे हम लोग, एक सौ पंद्रह डिग्री दे चुका है, बटा में तीन सौ साठ और गुणे पाई का मान बाईस बटा सात और आर स्क्वायर, तो आर का मान कितना दे चुका है दोस्तों, पच्चीस। यहाँ पर पच्चीस सेंटीमीटर लिख लेंगे, है ना, पच्चीस का स्क्वायर होगा तो पच्चीस गुणे पच्चीस कर देते हैं, राइट। अब देखिए पाँच से इसे डिवाइड करते हैं तो पाँच दूना दस, पाँच दिया पंद्रह। उसके बाद फिर पाँच से इसको भी डिवाइड कर लेंगे हम लोग, तो ये हो जाएगा पाँच सात पैंतीस और पाँच दूना दस, राइट। और फिर देख लिया जाए तो दो से और कटेगा तो ये छत्तीस बार में कट जाएगा और छत्तीस दूना बहत्तर होता है और ये दो से दो कट जाएगा। फिर दो से अगर आप कट करते हैं इसे तो अठारह बार में कट जाएगा, ठीक है, और ये ग्यारह बार में, राइट। अब क्या बच रहा है दोस्तों, तो यहाँ पे देखा जाए तो तेईस गुणे ग्यारह, तेईस गुणे ग्यारह गुणे पच्चीस गुणे पच्चीस, राइट। और बटा में क्या बच रहा है हमारा, तो सात गुणे अठारह, सात गुणे अठारह। अब देखिए अगर इन सभी का गुणा कर लेते हैं दोस्तों तो अंठावन एक सौ पच्चीस आ जाता है, है ना, अंठावन एक सौ पच्चीस और बटा में अठारह सत्ते एक सौ सेंटीमीटर स्क्वायर में आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बारह देख लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारह क्या दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे बोल रहा है आपसे कि जहाज़ों को समुद्र में जलस्तर के नीचे स्थित चट्टानों को चेतावनी देने के लिए एक लाइट हाउस अस्सी डिग्री के कोण वाले एक त्रिज्याखंड में सोलह पॉइंट पाँच किलोमीटर की दूरी तक लाल रंग का प्रकाश फैलाती है, फैलाता है। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कि समुद्र में क्या होता है ना कि जहाज़ जो चलते हैं, समुद्री जहाज़, वो क्या होता है कि समुद्र में केवल खाली पानी तो रहता ही नहीं है, है ना, समुद्र बहुत बड़ा ही होता है आपको। अब उसमें क्या होता है कि चट्टान भी होते हैं, तो उन चट्टानों का पता लगाने के लिए लाइट हाउस लगा होता है, ठीक है। और वो लाइट हाउस, जैसे मैं मान लूँ कि ये हमारा कलम ही एक लाइट हाउस है, है ना, जिससे रोशनी निकलता है और जहाज़ को संकेत मिलता है कि आगे आपका चट्टान है चाहे कुछ भी है, उन सभी का पता लगा के और बताता है। तो इस तरह चलता है दोस्तों, देखिएगा ध्यान से, ये इस तरह, ठीक है, ये इस तरह घूम घूम कर पता लगाते रहता है, ठीक है।
अच्छा, यहाँ पे बोल रहा है कि 80 डिग्री कोण वाले एक त्रिज्याखंड में 16.5 किलोमीटर की दूरी तक लाल रंग का प्रकाश फैलाता है। ये जो हम बोलते हैं कि लाइट हाउस जो है ना, ये 16.5 किलोमीटर दूरी तक ये इसका मतलब कि फोकस जाता है, है ना। और वो 16.5 यानी साढ़े सोलह किलोमीटर की दूरी तक अपना लाल रंग का प्रकाश जो है फैलाते रहता है इस तरह, ठीक है। तो यानी कि हम देखें तो ये कुछ इस प्रकार बनेगा हमारा। जैसे अगर मैं मान लूँ कि यहाँ पर ये लाइट हाउस है, है ना, जहाज में लगा हुआ, तो ये इस तरह घूमेगा और इस तरह घूमेगा। तो देखा जाए तो ये एक त्रिज्याखंड ही तो बना रहा है, ये एक त्रिज्याखंड ही तो बना रहा है दोस्तों। ये हमारा क्या बना रहा है, एक त्रिज्याखंड बना रहा है जो कि इस तरह घूम रहा है, है ना। और इसका ये कितना दूरी तक घूम सकता है, कितना दूरी तक जा सकता है, तो 16.5 किलोमीटर तक, यानी कि जो त्रिज्या का मान है ना वो 16.5 किलोमीटर दे चुका है। और कितना डिग्री के कोण तक घूम सकता है, तो 80 डिग्री के कोण तक, यानी ये वाला जो एंगल है आपका 80 डिग्री दिया हुआ है। तो बस बोला है कि समुद्र में उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसमें जहाज़ों को चेतावनी दी जा सके, यानी कि जितना दूरी में जहाज़ का जो ये लाइट हाउस लगा हुआ है, ये जितना क्षेत्र में मतलब जानकारी दे सकता है कि कितना दूरी पर आपका चट्टान है, उसका आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो ये लाइट हाउस कहाँ तक जा सकता है ये देख रहे हैं आप, और यहाँ तक, तो यानी कि हमें इसी क्षेत्रफल का, इसी क्षेत्र का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करके बताना है, राइट। तो आइए दोस्तों, ये हमारा एक सिंपल सा त्रिज्याखंड है। थोड़ा सा ध्यान इधर उधर हो जाने के कारण थोड़ा सा क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो जाता है समझाने में, है ना। तो टेंशन मत लीजिएगा, एकदम आराम से समझिए इसको, ठीक। तो यहाँ पर लाइट हाउस द्वारा जितना दूरी में चेतावनी दी जा सकती है जहाज़ को, उस क्षेत्र का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है, राइट। तो क्या क्या दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे लिखेंगे, चूँकि दिया हुआ है लाइट हाउस का दिया है, लाइट हाउस, लाइट हाउस द्वारा बना कोण कितना बन रहा है दोस्तों, 80 डिग्री द्वारा बना कोण थीटा बराबर कितना है दोस्तों, 80 डिग्री है, ठीक है। आगे बोल रहा है दोस्तों कि ये जो है कोण वाले एक त्रिज्या खंड में 16.5 किलोमीटर की दूरी तक लाल रंग का प्रकाश फैलाता है, है ना। यानी कि त्रिज्या का मान कितना है दोस्तों, तथा त्रिज्या बराबर त्रिज्या आर से डिनोट करते हैं हम लोग, है ना। और आर बराबर दे चुका है सोलह पॉइंट पाँच किलोमीटर, राइट। तो अब हमें उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसमें लाइट हाउस चेतावनी देती है जहाज को, है ना। तो हम लोग लिखेंगे जहाज द्वारा चेतावनी दी जा सकने वाले भाग का क्षेत्रफल, जहाज द्वारा चेतावनी दी जा सकने वाली, दी जा सकने वाली क्षेत्र का या भाग का क्षेत्रफल, है ना, भाग का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, थीटा बटा में तीन सौ साठ, त्रिज्याखंड ही तो बना रहा है, इंटू पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पाई का जो मान है ना दोस्तों, ये देखिए पाई का जो मान है कितना रखना है, तीन दशमलव एक चार, राइट। तो रख लेते हैं यहाँ पे थीटा का मान क्या रखेंगे, अस्सी बटा में तीन सौ साठ और गुणे पाई का मान तीन दशमलव एक चार गुणे आर स्क्वायर, आर का मान क्या है हमारा सोलह पॉइंट पाँच, तो ये सोलह पॉइंट पाँच गुणे सोलह पॉइंट पाँच, राइट। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, ये चार दूना आठ हो जाएगा, ये चार नवा छत्तीस, है ना। अगर नौ से तीन से अगर हम लोग इसको कटाएं तो तीन तिहाई नौ, और ये तीन से कटाए तो तीन पचे पंद्रह, और ये पॉइंट तीन पचे पंद्रह, फिर इस तीन से इसको भी कटा दीजिए, फाइव पॉइंट फाइव बार में चला जाएगा, है ना। क्या बच गया दोस्तों, दो गुणे तीन दशमलव एक चार गुणे पाँच दशमलव पाँच, है ना, गुणे पाँच दशमलव पाँच। अब आप इसका अगर गुणा करते हैं ना दोस्तों, तो ये लगभग, लगभग नहीं एग्जैक्ट आएगा एक सौ नवासी दशमलव नौ सात किलोमीटर स्क्वायर। किलोमीटर क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो त्रिज्या है वो किलोमीटर में दे चुका है। हमने ये गुणा कर लिया था दोस्तों, मैं सोचा कि टाइम पास ना हो, क्योंकि मैंने बहुत सारा अभी आपको पॉइंट पर का गुणा हमने बता दिया है, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है दोस्तों, एक गोल मेजपोश पर छह समान डिजाइन बने हुए हैं, है ना। जैसा आकृति, जैसा कि आकृति बारह पॉइंट एक चार में दर्शाया गया है, जैसे कि ये आप देख सकते हैं दोस्तों, किताब में भी देखे होंगे, मेजपोश पर ये बना हुआ डिजाइन है हमारा, एक यहाँ पे बना हुआ है, इसी प्रकार कुल मिला के छः डिजाइन बना हुआ है। और ये डिजाइन कुछ इस प्रकार है, दिखाई दे रहा है आपको, ये कुछ इस प्रकार डिजाइन बना हुआ है, ठीक है। चलिए, तो इसी प्रकार ये कुल छः डिजाइन बना हुआ है। बोल रहा है कि यदि मेजपोश की त्रिज्या अट्ठाईस सेंटीमीटर है, यदि इसकी त्रिज्या का हम लोग बात करें तो ये कितना दे चुका है, अट्ठाईस सेंटीमीटर, राइट। तो ये भी त्रिज्या ही है, ये भी कितना है दोस्तों, अट्ठाईस सेंटीमीटर है।
इसी तरह पूरा छः हमारा त्रिज्या हम लोग ले सकते हैं, है ना। आगे क्या बोल रहा है दोस्तों कि तो जीरो पॉइंट तीन पाँच रुपया प्रति वर्ग सेंटीमीटर, यानी एक सेंटीमीटर स्क्वायर का जो लागत है जीरो पॉइंट तीन पाँच रुपया है, है ना, कि दर से इन डिजाइनों को बनाने की लागत ज्ञात कीजिए और रूट तीन बराबर एक दशमलव सात का प्रयोग करना है। तो अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे दोस्तों, अगर ये देखा जाए तो ये तो एक वृत्तखंड का काम कर रहा है, है ना, लघु वृत्तखंड का। और वृत्तखंड का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करेंगे, तो हमने शुरू से ही बताते आ, बताते मतलब आ रहा हूँ मैं कि हम लोग क्या करते हैं, इस पूरे त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में से, इस पूरे त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में से इस त्रिभुज के क्षेत्रफल को घटा देते हैं, तो क्या आ जाता है हमारे पास वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो आइए सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पर, है ना, मेजपोश की त्रिज्या चूंकि दिया हुआ है, दिया है मेजपोश, मेजपोश की त्रिज्या, त्रिज्या को हम लोग आर से डिनोट करेंगे दोस्तों, और आर बराबर कितना दे चुका है, ये देखिए यहाँ पे 28 सेंटीमीटर है, तो ये हम लोग 28 सेंटीमीटर ले लिख लिए। लेकिन अब बात उठ रहा है कि कोण कितना बन रहा है, कोण पता रहेगा तभी तो होगा ना दोस्तों। अगर त्रिज्याखंड द्वारा अगर कोण हम पूछे कि त्रिज्याखंड जब निकालेंगे इसका क्षेत्रफल, तो त्रिज्याखंड का तो थीटा बटा तीन सौ साठ होता है, तो थीटा कहाँ है हमारे पास। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इस केंद्र पर ये पूरे छः डिजाइनों द्वारा, यानी कि हम बोल रहे हैं कि छः डिजाइनों के द्वारा केंद्र पर कितना कोण बनेगा, 360 डिग्री, है ना। तो मैं पूछूं एक डिजाइन के द्वारा कितना बनेगा, तो छः गुणा में इधर आएगा तो भाग में, यानी 360 बटा में छः हो जाएगा, यानी कि आपका कितना आ जाएगा, छः छः के छत्तीस, यानी साठ डिग्री का कोण आ जाएगा, राइट। अब ये कैसे आ जाता है यहाँ पर साठ डिग्री का कोण, अब इसको मैं दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे लिखूंगा कि छः डिजाइनों द्वारा, चूँकि छः डिजाइनों द्वारा, डिजाइनों द्वारा केंद्र पर बना कोण, केंद्र पर बना कोण, जिसे हम लोग थीटा से रिप्रेजेंट कर देंगे, और थीटा बराबर कितना हो जाएगा, थीटा से नहीं, छः डिजाइनों द्वारा बना हुआ कोण है ना दोस्तों, तो 360 डिग्री का हो जाएगा, है ना। तो हमको निकालना है इसलिए एक डिजाइनों द्वारा बना हुआ कोण, तो क्या हो जाएगा हमारा 360 और बटा में ये छः गुना में और इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, है ना। तो छः से हम भाग कर देंगे, ये 60 डिग्री आ जाएगा, यानी कि या करके हम लोग थीटा का मान यही हो जाएगा, है ना। थीटा का मान क्या हो जाएगा दोस्तों, 60 डिग्री, राइट। तो अब हम लोग निकाल सकते हैं यहाँ पर, अब हमारे पास त्रिज्या भी आ गया और थीटा भी आ गया। अब बात उठता है कि ये त्रिभुज कौन सा है, तो अब यहाँ पे ध्यान दिया जाए तो हमने वही तो बताया था दोस्तों, ये दोनों त्रिज्याएं जब बराबर है तो इसके सम्मुख कोण भी आपस में बराबर होंगे, ये वाले कोण इसके बराबर, ये वाला कोण इसके बराबर, तो ये एक हमारा समबाहु त्रिभुज हो जाएगा, राइट। तो हम यहाँ पे लिख भी सकते हैं इसका नामकरण भी कर सकते हैं ओ ए बी, है ना। तो हम यहाँ पे ऐसे तो खैर हम लोग समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल भी लिख देंगे फिर भी चल जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखना चाहते हैं क्या कि छः मेजपोशों का, हम यहाँ पे ये लिखेंगे कि क्या पूछ रहा है लास्ट में दोस्तों, तो यहाँ पे पूछ रहे हैं आपसे कि इन डिजाइनों को बनाने में, है ना, अगर बोल रहा है कि इसका जो लागत दर है वो जीरो पॉइंट तीन पाँच रुपया प्रति वर्ग सेंटीमीटर की दर से इन डिजाइनों को बनाने की लागत ज्ञात करना है। तो हम लोग सबसे पहले पूरा छः डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, है ना। तो मैं पूछूं कि अगर एक डिजाइन का क्षेत्रफल क्या होगा, तो एक डिजाइन का क्षेत्रफल बराबर इस वृत्तखंड का क्षेत्रफल, और वृत्तखंड का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात होगा, पूरा त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल में से इस त्रिभुज का क्षेत्रफल घटाना पड़ेगा। अच्छा, ये वृत्त ये वृत्तखंड का क्षेत्रफल अगर एक का जाता है तो छः का गुणा कर दूंगा तो ये छः का हो जाएगा, है ना। तो बस यही करना है हम लोगों को। तो यहाँ पे लिखेंगे इसलिए छः डिजाइनों का मैं लिख दे रहा हूँ डायरेक्ट, राइट। छः डिजाइनों का क्षेत्रफल, छः डिजाइनों का क्षेत्रफल पहले तो ये निकाल लेते हैं हम लोग, है ना। छः डिजाइनों का क्षेत्रफल बराबर, तो पहले तो एक डिजाइन का अगर क्षेत्रफल बात करूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्या खंड माइनस त्रिभुज, चाहे यहाँ पे लिख सकते त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल। और ये त्रिभुज कैसा है, तो त्रिभुज यहाँ पे लिख सकते हैं आप समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, है ना, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। ये हमारा एक डिजाइन का क्षेत्रफल होगा। मेरे को निकालना है छः डिजाइन का, तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें छः का गुणा कर देंगे, राइट। तो अब आज ये निकाल लेते हैं हम लोग, तो छः गुणे त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होता है दोस्तों, थीटा बटा में तीन सौ साठ into pi r square, right. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे पाई का जो मान है ना बाईस बटा सात ही रखना है, राइट। और माइनस इस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो समबाहु त्रिभुज का तो रूट तीन बटा में चार गुणे भुजा स्क्वायर होता है ना, भुजा स्क्वायर। अब यहाँ पे मान रख देते हैं खाली केवल थीटा का मान क्या है दोस्तों, तो छः गुणे थीटा का मान कितना है, ये देखिए साठ डिग्री है ना, तो साठ डिग्री यहाँ पे रख देंगे, साठ बटा में तीन सौ साठ और इंटू पाई का मान बाईस बटा सात रख लीजिए। आर का मान कितना है हमारा, तो अट्ठाईस है, है ना, ये अट्ठाईस सेंटीमीटर दे चुका है, तो यहाँ पर रख देंगे अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस हो जाएगा, राइट। फिर माइनस रूट तीन का मान क्या रखना है, एक दशमलव सात, ये देखिए दिया हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन में, है ना, यहाँ पर रखेंगे हम लोग एक दशमलव सात बटा में चार और गुणे ये भुजा स्क्वायर है यानी अट्ठाईस और गुणे अट्ठाईस हो जाएगा, राइट। चलिए दोस्तों इतना समझ में आ गया होगा। ये छः छः आके छत्तीस, ये सात चौके अट्ठाईस हो जाता है, फिर दो से कट करिए, दो दूना चार, दो तिया छः, है ना। और फिर देखा जाए तो अब नहीं कोई कटेगा, यहाँ पे देखा जाए चार सत्ते अट्ठाईस हो जाता है, है ना, चार साते अट्ठाईस, सात बार में जाएगा। अब देखिए यहाँ पे छः है दोस्तों, छः कोष्ट में क्या बच रहा है हमारा, बाईस गुणे दो, बाईस गुणे दो, और हमारा क्या बच रहा है अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस बटा में तीन है, फिर माइनस ये कितना बच रहा है तो एक दशमलव सात गुणे सात गुणे अट्ठाईस और बटा में चार, राइट। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों थोड़ा सा, अब क्या करना है, ये चार तो ख़त्म हो गया दोस्तों, यहाँ पे कुछ नहीं बचा हुआ है, मान लीजिए एक बचा हुआ है, ठीक है। अगर अब देखा जाए तो ये छः और ये बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस में जब अट्ठाईस का गुणा कर देते हैं दोस्तों तो ये हो जाता है बारह सौ बत्तीस बट, है ना। चेक करके देख लीजिए आप, बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस में हम करेंगे कितने का गुणा, अट्ठाईस का, है ना। चौवालीस में हम लोग अट्ठाईस से कर देंगे, तो ये अगर कर दिया जाए तो अट्ठाईस चौके एक सौ बारह के दो हाथ में ग्यारह, अट्ठाईस चौके एक सौ बारह, एक तेरह दस, तेईस हो जाएगा, है ना। दो सौ बत्तीस और बटा में कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, राइट। दो सौ बत्तीस बटा में तीन, फिर माइनस एक दशमलव सात और सात का करते हैं तो ये हो जाएगा दोस्तों। ये करने के बाद हम यहाँ पे करके रख दिए हैं, ये हो जाता है आपका तीन सौ तैंतीस पॉइंट दो और इसके बटा में एक हो जाएगा, राइट। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एलसीएम ले लेते हैं इसका, है ना। तो एलसीएम ले लेंगे तो इसे अलग से कागज़ पे हम लोग हल कर ले, सोल्व, राइट। ये हमारा पेज थोड़ा सा लेना है दोस्तों, ये हमने ले लिया, राइट। चलिए छः और तीन एक का एलसीएम लेंगे तो थ्री आ जाएगा ना। अब थ्री गुणा कीजिए, एक से अगर दो सौ बत्तीस में कर देते हैं तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ये दोस्तों बारह सौ, बारह सौ हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, बारह सौ बत्तीस हो जाता है। हम लोग अगर करके देखें तो ये बारह सौ बत्तीस आ जाएगा, ठीक है। ये आप करके भी देख सकते हैं, बारह बाईस दूना चौवालीस, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है। देखिए अट्ठाईस चौके एक सौ बारह के दो हाथ में ग्यारह हो गया है ना, अट्ठाईस चौके एक सौ बारह, एक तेरह दस, तेरह दस तेईस हो जाएगा ना, और एक सौ तेईस होगा, ठीक है। तो ये बारह सौ बत्तीस हो जाएगा। थोड़ा सा जल्दी जल्दी में गड़बड़ाने लगता है भाई, स्टूडेंटों को दिखाना भी ज़रूरी है ना गुणा करके। तीन और एक का एलसीएम तीन हो जाएगा दोस्तों, एक का इसमें ये बारह सौ बत्तीस माइनस तीन का इसमें कर देंगे हम लोग, है ना। तीन दूना छः पॉइंट तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ, तीन तिहाई नौ। अब जब आप इसे घटा के और गुणा करते हैं तो कितना आ जाएगा आपका, तो घटा देते हैं यहाँ पे, सब्ट्रैक्ट भी करके दिखा देते हैं आप लोगों को। ये हो जाएगा दोस्तों छः गुणे और दो सौ बत्तीस पॉइंट चार, है ना, और ये बटा में तीन हो जाएगा, ठीक है। ये हमने करके गुणा रखा है दोस्तों, ये तीन से इसको कट करेंगे तो दो बार में चला जाएगा। अब अगर गुणा कर लेते हैं हम लोग तो चार दूना आठ, फिर दो दूना चार हो जाएगा, तीन दूना छः और दो दूना चार, यानी चार सौ चौंसठ दशमलव आठ सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन में, लेकिन ये नहीं पूछा है, ये तो हमने, हम बोलते छः डिजाइनों का क्षेत्रफल निकाल लिए, ठीक है, गोल मेज पोश का। अब यहाँ पे बोल रहा है कि आप लागत बताइए, इसका क्या बताना है दोस्तों, लागत बताना है। अगर बोल रहा है कि एक सेंटीमीटर स्क्वायर का है ना, प्रति वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग मतलब सेंटीमीटर का स्क्वायर, यहाँ पे बोल देंगे कि चूंकि लागत दर बराबर, चाहे यहाँ पे लिख सकते हैं कि चूंकि एक सेंटीमीटर स्क्वायर भाग का लागत, भाग का लागत बराबर कितना दे चुका है दोस्तों, तो आपको दे चुका है जीरो पॉइंट तीन पाँच रुपया, है ना। तो मैं पूछूँ इतना का, इसलिए चार सौ चौंसठ पॉइंट आठ सेंटीमीटर स्क्वायर भाग का लागत बराबर क्या हो जाएगा, तो चार सौ चौंसठ पॉइंट आठ गुणे जीरो दशमलव तीन पाँच, है ना। अब सबका गुणा कर देते हैं दोस्तों, तो ये गुणा किए हैं हम, इसका जो गुणा आएगा एक सौ बासठ दशमलव, इसको कर ही देते हैं हम, है ना, गुणा करके आपको दिखा देते हैं दोस्तों। ये देखिए गुणा करके मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, तो ये चार सौ चौंसठ दशमलव आठ में जीरो पॉइंट तीन पाँच से करेंगे, राइट। तो पॉइंट को भूल जाइए दोस्तों। चलिए हम बता रहे फिर से, आठ पाँच चालीस के जीरो हाथ में चार, है ना, पंचों के बीस चार, चौबीस के चार हाथ में दो, पाँच छः का तीस, दो बत्तीस के दो हाथ में तीन, और पंचों के बीस, बीस और तीन तेईस, है ना, तेईस लिख देंगे, फिर तीन से करेंगे, आठ तिया चौबीस के चार हाथ में दो, चार तिया बारह दो चौदह हाथ में एक, और छः तिया अठारह एक उन्नीस के नौ हाथ में एक हो जाएगा, फिर चार तिया बारह एक तेरह, राइट। ये जीरो चार चार आठ और ये छः और नौ तीन बारह के दो और ये तीन दो पाँच एक छः हो जाएगा और ये एक है ना। पॉइंट लगा दीजिए, तीन अंक पे लगेगा ना, एक दो तीन, तो तीन अंक पे लगाएंगे तो एक सौ बासठ दशमलव छः आठ रुपया आ जाएगा, राइट, एक सौ बासठ दशमलव छः आठ रुपया। यही फाइनली आपका आंसर होगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट एक और क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव टाइप, वो भी कर लेते हैं हम लोग, है ना। यहाँ पे देख लिया जाए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह में, तो यहाँ पे बोल रहा है कि निम्नलिखित में सही उत्तर चुनिए, है ना। और बोल रहा है कि त्रिज्या आर वाले वृत्त के उस त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, है ना, उस त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल जिसका कोण पी डिग्री है, निम्नलिखित है, है ना। यानी कि त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल यहाँ पे चार ऑप्शन में दे चुका है। इसमें उस त्रिज्याखंड का जो त्रिज्या है वो क्या दिया है आपका, वृत्त का त्रिज्या कैपिटल आर है, यहाँ पे लिख लेंगे कि चूंकि दिया है वृत्त की त्रिज्या। ये सब्जेक्टिव में आप अपने फेयर पे बना लीजिएगा दोस्तों, लेकिन ऑब्जेक्टिव में तो बस जितना ज़रूरी है उतना ही मैं बता दूंगा, है ना। वृत्त की त्रिज्या बराबर कैपिटल आर है तथा थीटा, यहाँ पे देखिए ध्यान से, बोल रहा है कि जिसका कोण पी डिग्री है, यानी कोण बराबर तथा कोण थीटा बराबर बराबर पी डिग्री दे चुका है, है ना। तो निम्नलिखित में से त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा, है ना, यही पूछा है ना, इसलिए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, और ये क्या होता है दोस्तों, थीटा बटा में तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर, यही होगा ना। अब देखा जाए तो थीटा का मान क्या है, पी, तो यहाँ पे लिख दिया हमने पी डिग्री, है ना, और बटा में तीन सौ साठ गुणे पाई आर, यहाँ पे कैपिटल आर होगा दोस्तों क्योंकि त्रिज्या जो है कैपिटल आर दे चुका है ना, इंटू पाई आर स्क्वायर. चलिए अब आ जाइए अब यहाँ पर, अब तो अब हम लोग मिलाते हैं। यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों पी बटा में एक सौ अस्सी इंटू टू पाई आर, तो यहाँ पे वृत्त त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल तो पाई आर स्क्वायर होता है ना, तो ये ऑप्शन नंबर ए तो रॉन्ग हो गया है ना। चलिए दूसरे वाले में देखते हैं, बोल रहा है पी बटा में एक सौ अस्सी इंटू पाई आर स्क्वायर, ये भी गलत है क्योंकि एक सौ अस्सी तो होगा ही नहीं, तीन सौ साठ होगा, तो ये भी option number B is wrong answer है ना। तो ऑप्शन नंबर सी देखते हैं, पी बटा में तीन सौ साठ, पी बटा में तीन सौ साठ दिया हुआ है इंटू, अब यहाँ पे देख लिया जाए तो टू पाई आर दे दिया है, है ना, तो ये गलत हो गया। क्यों? क्योंकि जो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त का ही क्षेत्रफल के बराबर होता है ना, मतलब वृत्त का ही भाग का क्षेत्रफल होता है, तो यहाँ पे पाई आर स्क्वायर होगा, तो ये भी गलत। यहाँ पे देख लिया जाए दोस्तों तो पी बटा में सात सौ बीस into two pi r square, तो दो का ऊपर गुणा दो का नीचे, तो इसमें भी करके देखते हैं हम लोग क्या आता है।
दो का गुणा ऊपर कर दिया, दो का भाग कर दिया, ठीक है। गुणा और भाग करने में कोई भी डिफरेंट नहीं है। अब आगे अगर देखें हम लोग तो P बटा में 360 का दो में होगा तो ये 720 ही तो होगा दोस्तों, और ये टू को आगे लगा देते हैं टू पाई आर स्क्वायर. अब आप देखिए कि ये वाला बिल्कुल ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी की तरह मैच कर रहा है, है ना, तो यही हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। या आप इस तरह भी कर सकते थे यहीं पर कि दो से इसको डिवाइड कर देते तो ये 360 डिग्री, फिर देखिए आप पी बटा में 360 इंटू पाई आर स्क्वायर आ गया, है ना, तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है आज का इस वीडियो लेक्चर जो है आपको समझ में ज़रूर आया होगा। थोड़ा बहुत डिस्टर्बिंग हो जाता है दोस्तों, हम लोग गांव देहात से थोड़ा सा बिलोंग करते हैं, है ना, और यहाँ पे एक ही घर है जिसमें से आना जाना होता है बहुत सारे लोगों को हमारे घर के, तो थोड़ा सा इधर उधर ध्यान हो जाने के कारण थोड़ा सा कैलकुलेशन में प्रॉब्लम हो जाता है, लेकिन ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है आपको। आप वीडियो पे लास्ट तक बढ़िया से देखिए और आपको पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, धन्यवाद। और हाँ, सभी वीडियो का लिंक जो है दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से पूरा का पूरा चैप्टर का अध्ययन कर सकते हैं, है ना। लगभग दो तीन चैप्टर, दो तीन चैप्टर क्या सबके सब कुछ ही दिन में अब अपलोड हो जाएंगे, है ना। और खैर सबके सब आपको जब भी वीडियो देखिएगा तो आपको सबके सब अवेलेबल होगा और आप वहाँ से सारा प्रिपरेशन कर लीजिए अपना, कि ताकि आपका जो बोर्ड में है नंबर बढ़िया बने, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। और एक बात और दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा ही वीडियो रोज़ डेली डाल रहा हूँ, है ना, बहुत काफ़ी एक्टिव हूँ मैं यहाँ पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।